तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं निफ्टी जाएगा अठारा हजार और बैंक निफ्टी 40,000 की करीब आ ही चुका है आज के वीडियो में मैं आपको बता हूँगा की पोजिशनल लाइक की नेक्स्ट वीक के लिए हम क्या होल्ड कर सकते हैं और इंट्रडेके टाइम फ चुका है तो यह काफी अच्छा है राइट इवन फिफिफिटी भी आल्मोस्ट 18,000 से बस 209 पॉइंट से दोर तो यह सब के साथ तो चलिए स्टार्ट करते हैं निफ्टी बैंक पहले देख ले थे कि वीकली हमारी पोजिशन क्या रहेगी अब हमने क्या यहां पर हमें कल क यहां पर यहां पर यहां पर पहुंच गया है और स्टेट फॉर्वड साइकलोजिकल टार्गेट है तो मतलब अब हमारे पास यहां पर यह तीन देंज मिल चुकी है निफ्टी बैंक में यह चीज़ पसंद आएगो तो लाइक करो मैं आगे आपको लोगों को और सिखा रहा हूं ठीक है और अभी यहां पर हमारे पास क्या है टार्गेट क्या है 40,000, 38,000 मतलब हमनों जो नेक्स्ट वीक को टार्गेट करेंगे बुलिश मोमेंटम है हम क्या है 40,000 की कॉल बाई कर सकते हैं नेक्स्ट वीक मतलब 10 फेब की विद स्टॉप लॉस ऑफ 38,800 के नीचे जाएगा हमें एक्जिट करना है और 40,000 का हमारा स्टेट फ़रवर टार्गेट रहेगा आप आते हैं हो कौन से टाइम फ्रेम पर खेलेगा अगर मैंने आप लोगों को यहां पर चलते मार्केट के बीच में मैंने आप लोगों को बताया था यहां पर यह देखो यह असेंडिंग ट्राइंगल ब्रेकाउट आ रहा है नहीं यगीन होता यह देखो यह रहा वीडियो जाओ जाक किया है राइट ब्रेकाउट आया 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 आने वाला था ही और उसी के साथ साथ वो यहां पर सपोर्ट ले गया ठीक है यहां पर देखो तो मतलब यह जो लो है यह अभी करेंटी क्या है यहां पर ऐसा सपोर्ट काम करें क्यों क्यों इसने ब्रेकाउट से पहले जो एक ड ये कल के लिए है कि अगर मार्केट 39100 के नीचे कर लेंगे और हमारा चुर्बध यह इसके नीचे खुलता है तो हम लोगों पूट लेंगे ठीक है लेकिन अगर कर मार्केट फ्लेट खुलता है तो हमें कर 39,750 और इसके उपर उपर जाते हैं तो यहां पर एक सीखने की क्या बात है कि अपसे मोमेंटम आपको इतना ज्यादा नहीं मिलेगा तो इसके लिए हमें हमेशा इन्दा मनी पर प्ले करना पड़ता है क्योंकि इन्दा मनी पर जितना इंडेक्स कर बैंक निफ्टी मूफ करेगा उतना ही हमें यहां पर पॉइंट्स गेन मिल जाएगा आउट अफ दी मनी में क्या होता है यहां पर सीखने वाली बात है कि अगर यह आता है अगर यहां पर सस्टीन नहीं करता तो हमारा पहला टार्गेट रहेगा यह और दूसरा टार्गेट रहेगा यह इसके नीचे जाएगा तो फिर मोमेंटम काफी थोड़ अब बिगड़ सकता है कल के लिए बट होप सो यह 39,100 सस्टेन करके यह वापस से एक पुल बैक यहां पर दे तो यह थी निफ्टी बैंक की हमारी स्टेड़जी अब यह है सेम एस यूजवल यहां पर है यहां पर क्या हुआ बजट नहीं यहां पर एबज़ॉब हो गया तो मतलब यह वाल अब हमारे पास यह क्या है कि आज का जो सपोर्ट है वह हमें क्लोज करना मतलब हमें सपोर्ट करना चाहिए और ओपर हमारे टार्गेट है 17,900 के 18,000 स्टिल थोड़ा सा मुश्किल जा सकता है क्योंकि आप लोगों को अगर पिछली बार जो लोग एनलेसिस देखनें की 17,900 पर काफी टाइम कंसॉलिडेट किया था यहां पर देखो एक दिन दो दिन तीन दिल और फिर चौते पांचवी दिन ब्रेक आउट आया था तो इसी के साथ तो अगला जो टार्गेट है 17,900 की आप कॉल ले सकते हैं वेतर स्टॉप लॉस ऑफ 17,690 के स्टॉप लॉस के सा मुझा आज के दिन का जो लो है उसको हमें ऐसा स्टॉप लॉस लेना है और 18,000 का हमें या पर टार्गेट करना है अब आज आ जाते हैं कि कल ह हम लों मार्केट को कैसे अपरोच क करने मार्केट के अगानी नि इस्टी फिफ्टी तो इस पर रही सचरूब हमें यह घथा ऑट से जो भी हो यहाँ पर यहाँ पर सस्टेइन हो गया थे अगर कर्म आपकस इसके नीचे आता है इसके नीचे आता है इसके आपकर ऴार मैंने चरह सीलौ देख रहे हो तो लाइक कर देंगे 17730 के नीचे आएगा तो हम लेगा यहां पर लोग और अगर कर जाता है तो 7900 इस इमीजेट रजिस्टेंस है और अगर यह वाला के सपोर्ट तोड़ देता है तो ही हम यहां पर हम कर पूट लेंगे और हमारा यहां से बाय होगा जस्ट नोट डाउन दी लेवल लेवल चार्ट देखके खेलोगे कभी गलत नी जाओगे अब आ जाते हैं एक इंडसिंड बैंक पर जो काफी लंबे टा से लेपई होना कंपल सरी यह या बढ़ी स्क्रीन वना तरिया कंपल धरी अरि अभी इंडसिंड बैंक अपने जिस्टेंस पर आके उस से यहां पर क्लोजिंग दिया यहां से नीचे गया फिर ऊपर magari लिए प्राईज्य इंक्रीज के साथ गर व्लीम इंक्रीज अगर थान्गिम्रद मट करता है अगर उपर निखलता है नाइनी सेवेंट्टे के उपर निखलता है 970 को आपको और फालो करना है थो This is for learning ritual तो करने यहां पर देचिंग है तो टू पॉइंट से थी पॉइंट का आप ऐसे लीजिए और थाउजन रुपीज का हम यहाँ पर टार्गेट ले सकते हैं क्योंकि यहाँ पर प्राइज और वाली मेरी स्टैटेजी पसंद आये होगी यहाँ पर आप लोगों कुछ नया ही सीखने मिला होगा क्योंकि मैंने काफी अच्छे से डिस्कवर किये तो चैनल पर पहली बारा है तो लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें और जाके देखिए कि यहाँ पर मैंने जो ब्रेक आउट दिखाया लाइव मार्केट में जो मैंने आप लोगों को अभी बताया कि यह असेंडिंग ट्राइंगल